15 से 18 साल आयु वर्ग के बच्चों के वैक्सीनेशन का आज दूसरा दिन है और अभी हम मौजूद हैं राम मनोहर लोहिया में, जहां पे वैक्सीनेशन करा करके ये दो बहनें निकली हुई हैं। तो हम परिवार से बात करेंगे कि कैसा अनुभव रहा और ख़ासतौर से बच्चों की ये वैक्सीन आई है, आज दूसरा दिन है वैक्सीनेशन का, तो एक्साइटमेंट है, उत्साहित है या फिर डर है किसी बात का। नाम क्या है बाबू आपका?
My name is Mahak Chauhan.
आ, क्या उम्र है आपकी और किस क्लास में पढ़ते हो आप?
अब क्लास ट्वेल्थ में पढ़ती हूँ, मेरी एज सेवनटीन है।
आ, ये बताइए, एक्साइटमेंट ज़्यादा थी या डर ज़्यादा था?
uh, डर था थोड़ा बट एक्साइटमेंट भी थी कि फाइनली अब चिल्ड्रन को भी लग रही है वैक्सीनेशंस क्योंकि बहुत टाइम से वेट हो ही रहा है, लॉकडाउन चल रहा था, तब ठीक है, अच्छा लग रहा है, लगा।
तो आपको लग रहा है कि जैसे पढ़ाई लिखाई आप लोगों की दो साल से ऑनलाइन चल रही थी, आपको क्या लग रहा है वैक्सीनेशन आप सारे बच्चे करा लेते हो, क्या असर होगा?
एक्चुअली मेरे को लगता है सब लोग एक्सेप्ट कर लेंगे अब वैक्सीनेशन, स्कूल्स ओपन होने चाहिए, बहुत एजुकेशन गैप हो रहा है ऑनलाइन क्लासेस का, सो हाँ लगनी चाहिए सबको, ठीक है, हो जाएगा सब कुछ ओपन आई थिंक.
और वैक्सीन स्पेशली अभी लगवाने का एक्सपीरियंस कैसा रहा?
शुरू में थोड़ा डर था, थोड़ी एंटिसिपेशन थी क्योंकि बहुत टाइम से वैक्सीन कोई ऐसे लगा नहीं था, सो एज सच बट लगने के बाद सब कुछ नॉर्मल फील हुआ, हाँ ठीक था, हाँ एक्साइट था।
तो अब देखिए ये बता रही हैं कि इंतजार था वैक्सीन का। आपका नाम क्या है बाबू?
कशिश चौहान।
आप किस क्लास में हो और आपकी एज क्या है?
मैं मैं ट्वेल्थ क्लास में हूँ, मैं सेवनटीन ईयर्स की हूँ।
ये बताइए, आपको भी वैक्सीन का इंतजार था?
हाँ।
अभी पढ़ाई लिखाई किस तरह से आप लोग की अफेक्ट हो रही थी, लॉकडाउन, कोरोना, तमाम चीज़ें चल रही थी, और आपको क्या लग रहा है वैक्सीनेशन से क्या असर पड़ेगा आप लोग?
पहले काफ़ी रिस्ट्रिक्टेड फील हुआ क्योंकि घर में एकदम दो तीन महीने के लिए बिठा दिया, पर अब काफ़ी नॉर्मल फील हो रहा है वैक्सीनेशन के बाद क्योंकि अब फिर हर जगह निकलने को देंगे इसे।
तो लग रहा है कि अब पढ़ाई अच्छे से हो।
हाँ हाँ।
तो ये बताइए अभी एक्सपीरियंस कैसा रहा आपका वैक्सीन लगवाने का?
काइंड ऑफ डर था पर एक एक्सपी आई मीन मेरे को काफ़ी पहले भी इंजेक्शन्स लगी है तो तो मेरे लिए काफ़ी नॉर्मल था।
तो अब हम बात कर लेते हैं माँ बाप से, जो गार्डियन है, पेरेंट्स, उनसे बात कर लेते हैं। मैम आपका नाम क्या है?
मैं प्रणमा चौहान हूँ।
मैम मैं ये जानना चाहती हूँ कि आप लोग क्या क्या कुछ डर था क्या वैक्सीन को लेकर के, क्योंकि शुरू में भी तमाम बातें हो रही थी वैक्सीन को लेकर के, आपको क्या लगा था, आप उत्साहित ज्यादा थी या डर ज्यादा था?
नहीं, डर तो नहीं था, चाह रहे थे जल्दी से जल्दी वैक्सीन आ जाए ताकि नॉर्मल रूटीन में आ जाए बच्चे। लॉकडाउन में पढ़ाई लगभग न के बराबर, मतलब ऑनलाइन पढ़ना मुश्किल है, तो सोचे थे जितना वैक्सीन लग जाएगा बच्चे को प्रोटेक्टेड रहेंगे और स्कूल जा सकेंगे, नॉर्मल फील कर सकेंगे। तो वेट कर रहे थे जल्दी से जल्दी डिक्लेयर करें और वैक्सीन शुरू हो जाए। अच्छा।
देखिए जो माँ है वो बता रही हैं कि इंतजार था ताकि चीज़ें नॉर्मल हो सके। अब हम इन लड़कियों के जो पिताजी हैं उनसे बात करेंगे। सर आपका नाम?
मैं डॉक्टर देवेंद्र सिंह चौहान हूँ, यहीं पे एचओडी पैथोलॉजी इसी विभाग में हूँ, इसी हॉस्पिटल में हूँ।
सर एक वैक्सीन को लेकर माँ बाप को, क्योंकि बात जब बच्चों की आती है तो आमतौर पे डर रहता है, क्या आप लोगों को भी कुछ था क्या ऐसा?
नहीं, बीइंग डॉक्टर्स मुझे कोई डर नहीं था, मैं भी दो डोज ले चुका था और मुझे मालूम था कि जैसे बच्चों के लिए ओपन होगा वैक्सीनेशन तो हमको लगाना है। तो जैसे ही इन्फॉर्मेशन मिला कि अब अब फिफ्टीन ईयर्स का वैक्सीन शुरू हो गया, तो आज सेकेंड डे लिया है। कल क्योंकि मालूम था हेल्थ मिनिस्टर ने आना तो भीड़ काफ़ी होगा, तो थोड़ा उसको अवॉइड करने के चक्कर में आज लाया हूँ।
अ, सर मैं ये बात जानना चाहती हूँ कि ये जो 15 से 18 एज गैप एज ग्रुप के लिए जो शुरू हुआ है वैक्सीनेशन, तो किस तरह से इन बच्चों की लाइफ पे और खासतौर से पेरेंट्स की लाइफ पे किस तरह से असर पड़ेगा?
एक्चुअली बच्चों की लाइफ में देखा जाए तो बोर्ड एग्जाम हो, अभी ट्वेल्थ में बच्चे तो बोर्ड एग्जाम था और मालूम था कि क्राउडेड प्लेस में जा नहीं सकते, तो एक बार वैक्सीन लग जाए तो खासकर एग्ज़ाम देने में थोड़ा सहूलियत होगी कि आप जा सकते हैं ईजिली। और अगर आपको ट्रेवल करना है तो उसके लिए भी ये लगता था कि वैक्सीनेशन का दोनों सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने का आप सभी का। तो आपने सुना कि जो माँ बाप हों चाहे बच्चे हों, सबकी चिंता स्वास्थ्य के साथ साथ पढ़ाई की भी है, क्योंकि पिछले दो सालों में लगातार जैसी परिस्थितियां रही हैं, पढ़ाई बच्चों की बहुत ज़्यादा प्रभावित होती रही है, ऑनलाइन पढ़ाई चलती रही, लेकिन उसका असर नकारात्मक काफ़ी देखने को मिला। और अब जा कर के बच्चे थोड़े उत्साहित हैं कि शायद अगर सब लोग वैक्सीनेट हो जाएं, स्थितियां अगर सामान्य होने लगे, काबू में आ जाए, तो हो सकता है पहले की तरह जिस तरह से जीवन पहले चल रहा था वैसे चलने लगे, पहले की तरह पढ़ाई लिखाई हो पाएगी, पहले की तरह एग्जाम दे पाएंगे। तो इसी उम्मीद में बच्चे बढ़ चढ़ करके इस वैक्सीनेशन ड्राइव में हिस्सा ले रहे हैं। कैमरा पर्सन अजय तिवारी के साथ निवेदिता शांडिल्य, ABP news, Delhi.
ABP news आपको रखे आगे।